पर्यवेक्षण या निरीक्षण का अर्थ दूसरे के, दूसरों के कार्यों का अधीक्षण करना, दूसरों के कार्यों का सत्ता सहयोग से निर्देश करना। पर्यवेक्षण शब्द का अर्थ परिणामों का अवलोकन। प्रशासनिक संगठन में जहाँ बहुसंख्यक कार्यकर्ता अनेक श्रेणियों और वर्गों में विभक्त हैं, वहाँ इसकी अत्यंत आवश्यकता है। पर्यवेक्षक संगठन में समन्वय की स्थापना के लिए अधीक्षण, संप्रेषण, नियंत्रण, नेतृत्व आदि को अपनाता है। प्रशासकीय संगठन में पद सोपान में उच्च अधिकारी, निम्न अधिकारी व अधीनस्थों का पर्यवेक्षण के माध्यम नियंत्रण करता है। पर्यवेक्षण शब्द का अभिप्राय देखरेख से है। दूसरों के कार्यों को सत्ता के साथ निर्देश करना, दूसरों के कार्यों का सत्ता के सहयोग से निर्देश करना। निर्देशन मात्र उपदेश की भांति नहीं, बल्कि अधिकार के साथ, सत्ता शक्ति के साथ, सत्ता के साथ निर्देश में जब ऊपर से बाध्यकारी शक्ति का प्रयोग हो तो वह पर्यवेक्षण कहलाता है। पर्यवेक्षण शब्द अंग्रेजी का सुपरविजन शब्द का अनुवाद सुपरविजन शब्द से मिलकर बना है। उच्च दृष्टि, सुपरविजन, सत्ता सहित काम की देखरेख। उच्च दृष्टि, इसका भावार्थ यह है कि सत्ता सहित काम की देखरेख। मार्गरेट विलियमसन। पर्यवेक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत कर्मचारियों को उनकी देखरेख के अनुसार सीखने में, उनके ज्ञान और कौशल का सर्वोत्तम प्रयोग करने में तथा उनकी योग्यताओं का सुधार करने में किसी पदाधिकारी की सहायता मिलती है, ताकि वे अपने कार्य अधिक प्रभावशाली ढंग से करें और उन्हें स्वयं को तथा संगठन को अधिकाधिक संतोष मिलता रहे।
जैसा कि पर्यवेक्षण का जो अर्थ सीखने के साथ साथ एक होता है निरीक्षण, एक होता है पर्यवेक्षण। निरीक्षण में व्यक्ति उसकी कमियाँ देखता है, नेगेटिविटी ज़्यादा देखता है कि क्या कमियाँ रहेंगी, निरीक्षण करता है। जब भी इंस्पेक्शन की कोई बात आती है तो कर्मचारियों और अधिकारियों के बीच में, अधिकारियों में ऐसा डर सा, भय सा बना रहता है। किंतु पर्यवेक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अधिकारी अधीनस्थों के साथ काम करके दिखाता है कि कोई समस्या आती है तो उनको दिखाता है कि इस समस्या का समाधान इस प्रकार से किया जाता है। तो पर्यवेक्षण निरीक्षण से कहीं गहरा शब्द है। पर्यवेक्षण मात्र निरीक्षण नहीं है। निरीक्षण की प्रकृति नकारात्मक है जैसे बताया, और प्रकृति नकारात्मक और सकारात्मक दोनों प्रकार की होती है। पुराने ज़माने में जब निरीक्षण का मुख्य उद्देश्य छिद्रान्वेषण होता था और इस कारण ही तत्कालीन निरीक्षण निरीक्षक भय की दृष्टि से देखे जाते हैं, परंतु आधुनिक युग में निरीक्षण का प्रत्यायोजन दूसरा ही है। अब निरीक्षण में देखा जाता है कि कार्य करने की सुविधाएँ पर्याप्त हैं नहीं, कार्यों के संपादन में कठिनाई तो नहीं है, कार्यों को नई विधियों या साधनों से अधिक तरल तो नहीं बनाया जा सकता। ये भी देखा जाता है कि कार्य पूरा हुआ या नहीं, उच्च स्तर क्षमता हो रही है, परंतु सुधार सहायता की भावना सदैव पर्यवेक्षण अंतर्निहित है। आज पर्यवेक्षक वरिष्ठ सहयोगी होता है, वह सुझाव देता है, सहानुभूति से काम करता है। पर्यवेक्षक कौन कौन सी बातें सम्मिलित हैं कि पर्यवेक्षक हाल ही में हाल से जैसे ने लिखा है, प्रत्येक कृत्य के लिए उपयुक्त व्यक्ति छांटना, प्रत्येक व्यक्ति में उसके कार्य के प्रति रुचि उत्पन्न करना तथा उसे कार्य करने का ढंग सिखाना, कार्य संपन्न किए जाने की गति तथा दर नापना, ताकि यह निश्चय हो जाए कि शिक्षक पूर्ण रूप से प्रभावशाली सिद्ध हुआ है। जहाँ तक गलती या सुधारने की आवश्यकता हो तो वहाँ गलती सुधारना और जिस पर असर प्रभाव न हो उन्हें किसी अन्य उपयुक्त कार्य में लगा देना, उनको हटा देना। जब प्रशंसा करने की आवश्यकता हो तो प्रशंसा करना, अच्छे कार्य के लिए पुरस्कार देना, अंत में प्रत्येक व्यक्ति को कार्य समूह के लाभपूर्ण तरीके से नियत कर देना। ये सभी कार्य उचित ढंग से धैर्य के साथ, कौशल के साथ पूरे किए जाने चाहिए, जिससे कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी कार्य की चतुराई और बुद्धिमान उत्साह से उत्साह के साथ पूर्ण कर सके। पर्यवेक्षण दो प्रकार के होते हैं। एक पर्यवेक्षण का ध्येय संगठन के आधारभूत उद्देश्यों की प्राप्ति हो रही है या नहीं, इसकी देखरेख करने का होता है। दूसरा पर्यवेक्षण का उद्देश्य इतना व्यापक नहीं होता। ये पर्यवेक्षण एक कार्यविधि या प्रक्रिया की देखरेख को ही अपना ध्येय मानता है। उदाहरण के लिए कपड़े की मील में मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ जो पर्यवेक्षण करता है वह व्यापक होता है। मील के सभी विभागों की देखरेख इसका उद्देश्य, परंतु क्रय प्रबंधन और रंगाई विभाग का प्रबंधक उस विभाग की प्रक्रिया में गौर रखता है जिससे वह संबंधित रहती है। तकनीकी। छह तकनीक हैं। मिलेट ने पर्यवेक्षक की छह तकनीक बताई है। योजनाओं का पूर्व अनुमोदन करना। जैसा कि पर्यवेक्षण का दायित्व होता है, वह अपने पूर्व अनुमोदन, अप्रूवल इन एडवांस के अधिकार को अपने हाथ में सुरक्षित रख लेता है। अपने अधीन होने वाले विभिन्न कार्यों की परियोजनाओं को स्वयं ही अनुमोदित करता है। पूर्व अनुमान का प्रभाव वह होता है, जो भी कार्य होता है उसकी जानकारी में उनके निर्देशानुसार होता है। भारत में वित्त मंत्रालय विभिन्न विभागों, मंत्रालयों, परियोजनाओं को अपने पास मंगवाता है। जब इन परियोजनाओं का अनुमोदन वित्त मंत्रालय कर देता है तभी परियोजना प्रारंभ की जा सकती है। इसलिए योजनाओं से पूर्व अप्रूवल, अप्रूवल इन एडवांस, इन योजनाओं का पूर्व अनुमोदन करना। सेवा का एक निश्चित स्तर तय करना। पर्यवेक्षण का एक उद्देश्य यह होता है कि संगठन में लगे कर्मचारी जो कार्य करे वह एक निश्चित स्तर के हो। पर्यवेक्षक इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए पहले से ही एक स्तर निर्धारित करके उसकी प्राप्ति को अनिवार्य घोषित कर सकता है। उदाहरण के लिए कार्यालय का प्रबंधक वह घोषित कर सकता है कि प्रत्येक दिन टाइपिस्ट को 40 पृष्ठ टाइप करने हैं। यह तय होता है कि एक सप्ताह में प्राध्यापकगण को 18 या 16, पीजी है तो 16 एक पीरियड लेना होता है, एक टास्क होता है। तो ऐसे किसी भी कार्यालय में ये घोषित करता है कि इतने ये काम होना चाहिए। आय व्यय पर नियंत्रण। एक प्रशासक चाहता है कि कार्य की जो इच्छा के अनुकूल हो, उसकी इच्छा के अनुकूल हो, और इसका सबसे अच्छा तरीका यह कि आय व्यय पर नियंत्रण रखे। यदि विभाग में आय करने वाला तो अधिकारी वह निर्धारित कर सकता है। एक माह का न्यूनतम आय करने वाला है तो अधिकारी निर्धारित कर सकता है कि एक माह में न्यूनतम आय इतनी ही होनी चाहिए। जिन विभागों को जनता की सेवा करना है, मुख्य रूप से धन व्यय करना है, उनके पर्यवेक्षण कर निर्धारित कर सकता है कम से कम इतना धन उपयोग में आना चाहिए। इसलिए आय व्यय पर नियंत्रण। अधीनस्थ कर्मचारियों में से मुख्यों की नियुक्ति, जिसका पर्यवेक्षण का उत्तरदायित्व है उसको यह अधिकार होना चाहिए कि उसके अधीन जो कार्मिक नियुक्त हों उनकी अनुमति से नियुक्त हों।
कार्यों की प्रगति के संबंध में प्रतिवेदन मांगना। पर्यवेक्षक को संगठन के कार्यों की प्रगति के संबंध में प्रतिवेदन मांगते रहना चाहिए। विभिन्न क्षेत्रों में नियमित रूप से कार्य करने की प्रगति का प्रतिवेदन स्पष्ट रूप से बता देना, बता सकेगा कि उद्देश्य की प्राप्ति किस सीमा तक हो रही है। संगठन किस हद तक निर्धारित मार्ग पर आगे बढ़ रहा है। प्रतिवेदन भिन्न भिन्न प्रकार के हो सकते हैं। निरीक्षण करना। निरीक्षण का तात्पर्य ये देखना है कि काम किस प्रकार से हो रहा है। निरीक्षण का उद्देश्य सूचना प्राप्त करना है। यह प्रबंध के प्रयोजनों और अभिप्रायों अभिप्रायों को स्पष्ट करने में सहायता देता है। इस प्रकार से आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।